नमस्कार, मैं हूं रामप्रकाश राय। Aam Aadmi Party के राज्यसभा सांसद Sanjay singh के जो बयान हैं, जिस तरीके से वो लगातार सरकारी जो एजेंसियां हैं ED CBI उनके ऊपर सवाल उठा रहे हैं, जिस तरीके से वो लगातार केंद्र सरकार को लेकर के हमलावर हैं और जिस तरीके से वो पीछे जब संसद का बजट सत्र चल रहा था तो कांग्रेस पार्टी के साथ बढ़ चढ़ कर जो है वो विरोध में हिस्सा ले रहे थे, जेपीसी की मांग को लेकर के वो हिस्सा ले रहे थे, जिस तरीके से वो नए नए नारे गढ़ रहे थे, इन सारी चीज़ों से ऐसा लग रहा है कि दिल्ली के मुख्यमंत्री और Aam Aadmi Party के जो संयोजक हैं Arvind Kejriwal, उनकी मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। दरअसल Goa की पुलिस ने साल 2022 में हुए विधानसभा चुनावों को लेकर के Arvind Kejriwal को एक notice इशू किया है। ये notice जो है उस notice में उनको पेश होने के लिए कहा गया है आने वाले 27 अप्रैल को। 27 अप्रैल को वहां पर वो पेश होकर के और जो है Goa पुलिस के सवालों का जवाब देंगे। ये मामला है साल 2022 में जब विधानसभा के चुनाव चल रहे थे Goa में, उस समय पर सार्वजनिक जगहों पर अवैध रूप से पोस्टर लगाए जाने का मामला है। उस मामले के चलते वहां पर एक Arvind Kejriwal के ऊपर कोई मामला दर्ज कराया गया, जिसमें अब सरकार ने notice भेजा है। अगर जैसा कि हम सब लगातार सुनते आ रहे हैं कि Arvind Kejriwal सीधे सीधे तौर पर यह आरोप लगाते हैं कि केंद्र की सरकार जो है वो आज नहीं तो कल Aam Aadmi Party के तमाम नेताओं को गिरफ्तार करेगी। Arvind Kejriwal अपने लिए भी ये बात कहते रहे हैं कि जो है केंद्र की सरकार Aam Aadmi Party के नेताओं की गिरफ्तारी करेगी, मेरी भी गिरफ्तारी होगी। इसी तरीके का दावा वो Manish sisodiya के लिए भी करते रहते थे और अंततोगत्वा Manish sisodiya गिरफ्तार हुए। अब Arvind Kejriwal के ऊपर भी ऐसी ही तलवार फिलहाल लटकती दिखाई दे रही, खास करके तब जब कांग्रेस के सांसद रहे राहुल गांधी की लोकसभा सदस्यता उनको अधिकतम सजा के बाद रद्द हो गई, जिसके बाद अब ये माना जाने लगा है, जिसको लेकर के विपक्ष बार-बार ये आरोप लगा रहा है कि इस तरीके की जो घटनाएं हुई वो केंद्र की सरकार ने जानबूझ करके करवाया है। राहुल गांधी की सदस्यता उनकी आवाज़ को दबाने के लिए ख़त्म करवाई गई है और इसके क्रम में अब लगातार पूरा विपक्ष जो है वो राहुल गांधी के साथ खड़ा हुआ दिखाई दे रहा है। Arvind Kejriwal जो भारत जोड़ो यात्रा से दूर रहे थे वो भी इस मुद्दे पर कांग्रेस पार्टी और राहुल गांधी के साथ खड़े दिखाई दे रहे हैं। Arvind Kejriwal ने दिल्ली विधानसभा के अंदर जिस तरीके से का भाषण दिया था, जिस तरीके की बातें कही थी, जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर सवाल उठाए थे, वो निश्चित तौर पर उनकी मुश्किलें बढ़ाने वाला फिलहाल दिखाई देने लगा। हालांकि ये अलग बात है कि इस पर भी लगातार कई बहसें होती रहती हैं कि Arvind Kejriwal जो हैं वो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और भारतीय जनता पार्टी की ही प्रोडक्ट हैं, उन्हीं के तैयार किए हुए हैं, तो वो सारी दिगर चीज़ें हैं। लेकिन फिलहाल बीते समय के जो Arvind Kejriwal के भाषण हैं, जो सवाल हैं, वो अगर उनको देखा जाए तो वो कहीं ना कहीं केंद्र सरकार की किरकिरी करा रहे हैं। Arvind Kejriwal ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की डिग्रियों पर लगातार सवाल उठाया, इसको लेकर के जिसको अभी हाल में गुजरात में जो है सीआईसी के आदेश को ख़त्म किया गया, Arvind Kejriwal पर पच्चीस हज़ार रुपये का जुर्माना भी लगाया गया, उसके बावजूद भी Aam Aadmi Party के तमाम नेताओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके और बार बार डिग्री के विवाद को उछाला। खुद जो है जब बार जब भी किसी भारतीय जनता पार्टी के नेता की तरफ से इस किसी भी तरीके की डिग्री को डिग्री की बात की जाती है तो उस मुद्दे को लेकर के Aam Aadmi Party फिर से सामने आ जाती है और उसको भुनाने में लग जाती है। तो ऐसे में ये जो दिक्कतें, ये जो तमाम सवाल हैं, जो आरोप हैं, जो सीधे सीधे केंद्र की सरकार और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से जुड़े हुए रहते हैं, तो ऐसे मामलों को मुखरता से Arvind Kejriwal पीछे उठाते हुए देखे जा रहे हैं। Sanjay singh उनसे भी ज़्यादा मुखर हैं, वो लगातार एक के बाद एक कई सारे खुलासे कर रहे हैं, हर रोज़ मीडिया के सामने आ रहे हैं और नए नए खुलासे कर रहे हैं। Sanjay singh का ये दावा है कि जो Manish sisodiya के लिए जो ED कार्रवाई कर रही है उसमें कई सारे झोल वो बार बार बता रहे हैं, कागज़ों के साथ वो आते हैं मीडिया के सामने, वो बार बार वो पढ़ कर के सुनाते हैं कि किस तरीके से ईडीआई अपनी चार्जशीट दाखिल कर रही है, किस तरीके से उसमें खामियां हैं, कैसे CBI जो है, कैसे ED कहती कुछ और है, लिख करके कुछ और देती है, तो ये सारी चीज़ें हैं, कैसे न्यायालय को गुमराह करने की बात तक वो कह रहे हैं। दरअसल उन्होंने इस चीज़ का दावा किया है कि ED जो ने जो चार्जशीट दाखिल की है उसमें उन्होंने कहा है कि Manish sisodiya जो है, जो जिसको बार बार वो कह रहे थे कि Manish sisodiya ने अपना फ़ोन डिस्ट्रॉय किया, वो अदालत के सामने उन्होंने आईएमआई नंबर लिख करके बाकायदा लिखित में दिया है कि किस तरीके से ये ये फ़ोन उनकी कस्टडी में है। तो जब फ़ोन उनकी कस्टडी में है तो डिस्ट्रॉय कैसे हुए, या डिस्ट्रॉय हुए तो कस्टडी में कैसे हैं। इस तरीके का आरोप Arvind Kejriwal ने भी इसको फिर लगाया जब Sanjay singh के आरोपों का हवाला देते हुए कि उन्होंने खुलासों का हवाला देते हुए उन्होंने कहा, और फिर उन्होंने ये बात कही कि जो ये बयान है वो कुछ और है, चार्जशीट कुछ और कह रही है, इसका मतलब ये है कि ये कहीं ना कहीं दबाव डाल करके ज़बरदस्ती इस तरीके के जो बयान है ED सी ED जो है वो लेती है लोगों को। और इसके पहले Sanjay singh जो है वो थर्ड डिग्री टॉर्चर का भी आरोप लगा चुके हैं कि ED में भी थर्ड डिग्री टॉर्चर किया जाता है। तो इस तरीके के जो तमाम ये आरोप हैं, जो तमाम सवाल हैं, जो सवाल भारतीय जनता पार्टी, केंद्र की सरकार और तमाम भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के साथ साथ प्रधानमंत्री पर भी लग रहे हैं, उठाए जा रहे हैं, उनसे कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी और केंद्र की सरकार की किरकिरी हो रही है। इसके चलते ही अब ये माना जा रहा है कि Goa पुलिस का जो नोटिस है वो Arvind Kejriwal को भारी पड़ सकता है कुछ, क्योंकि बहुत जो देखा जाए जिस तरीके से मानहानि के मामले में राहुल गांधी को अधिकतम जो सज़ा थी वो हुई और फिर उसके तुरंत बाद उनकी अगले ही दिन उनकी लोकसभा की सदस्यता रद्द हो गई। ऐसे में Arvind Kejriwal के ऊपर भी ये माना जा रहा है कि आने वाले समय में इस तरीके की तमाम इस तरीके की कार्रवाई हो सकती है जिसमें Arvind Kejriwal भी फंस सकते हैं। हालांकि पहले से ही Arvind Kejriwal इस चीज़ को कहते रहे हैं कि किसी ना किसी मामला, कोई ना कोई मामला बना करके उनको भी गिरफ्तार करके और सरकार जो है वो जेल में डाल देगी। Sanjay singh भी इस तरीके की चीज़ों को कहते हुए नजर आ रहे थे, जब वो बार बार जब वो कह रहे थे कि आपको जब Aam Aadmi Party से इतनी नफरत है, Aam Aadmi Party के नेताओं से इतनी नफरत है, तो आप एक मंच लगाइए, उस पर जहर की पुड़िया बंटवा दीजिए और क्या क्या, वो बहुत सारे आरोप उन्होंने लगाया। बहरहाल अब एक चीज़ तय है कि Sanjay singh के लगातार खुलासों और Aam Aadmi Party के राहुल गांधी के साथ जाने और लगातार बोलने से Arvind Kejriwal जो डिग्री को लेकर के सवाल उठा रहे हैं, राहुल गांधी के लिए लगातार सवाल उठा रहे हैं, तो ऐसे में Arvind Kejriwal की मुश्किलें फिलहाल बढ़ती हुई जाए दिखाई दे रही हैं और Sanjay singh का हर रोज़ जो नया नया खुलासा आ रहा है वो और ज़्यादा उनकी मुश्किलें बढ़ाने वाला लग रहा है और माना जा रहा है कि आने वाले समय में Aam Aadmi Party और Arvind Kejriwal, Sanjay singh जैसे लोगों को ज़्यादा बड़ी समस्या का जो है सामना करना पड़ सकता है। बहरहाल आप सुनते चलिए Sanjay singh का वो बयान जो Sanjay singh ने आज मीडिया से बातचीत करते हुए कहा है।
ED की जांच कैसे एक झूठ का पुलिंदा है, इसका एक और सच आपके सामने उजागर करने जा रहा हूं। और मैं आज चाहता हूं कि अगर भारतीय जनता पार्टी के नेताओं में, प्रवक्ताओं में जरा सी भी नैतिकता है तो जितना चिल्ला चिल्ला कर बोले हैं कि Manish sisodiya ने 14 फोन डिस्ट्रॉय कर दिया, Manish sisodiya ने 14 फोन डिस्ट्रॉय कर दिया, आज वो सारे प्रवक्ता हाथ जोड़कर टीवी चैनल पर आप लोगों से माफी मांगेंगे। वो सारे ED के अधिकारी जिन्होंने Manish sisodiya को बदनाम किया, जिन्होंने दिल्ली के शिक्षा मंत्री को बदनाम किया, वो आज हाथ जोड़कर टीवी चैनल पर आपसे माफी मांगेंगे। मैं माननीय न्यायालय से भी निवेदन करना चाहता हूं कि ऐसे ED अधिकारी जो आपको गुमराह कर रहे हैं, जो आपके सामने गलत तथ्य दे रहे हैं, जो आपके सामने गलत जानकारी देकर जमानतें रद्द करा रहे हैं, उन ED अधिकारियों के खिलाफ आपराधिक षड्यंत्र के मामले में कार्रवाई कीजिए और जरूरत पड़े तो ऐसे अधिकारियों को पकड़कर जेल में डालिए। मैं बताता हूं, आप लोगों ने भी सुना होगा, Manish sisodiya ने 14 फोन डिस्ट्रॉय कर दिया, Manish sisodiya ने 14 फोन बर्बाद कर दिया, तोड़ दिया। हम भी जाते थे चैनल पे, हमसे पूछते थे 14 फोन तोड़ दिया, 14 फोन तोड़ दिया। हमने सोचा देखा जाए कौन से 14 फोन है। तो जब उन्होंने ED ने अपनी रिपोर्ट दाखिल की तो ये 14 फोन की जानकारी दी उन्होंने। ये 14 फोन बताया गायब हो गए, डिस्ट्रॉय हो गए, बर्बाद हो गए, तोड़ दिए गए, खत्म कर दिए गए। ये 14 के 14 फोन जिंदा हैं।
ये चौदह के चौदह फोन जिंदा है। इनके ईएमआई नंबर मैं आपको बता रहा हूं एक एक करके, और बड़ा मजेदार तथ्य है, इसमें से पांच फोन, इसमें से पांच फोन खुद CBI ED के पास है। देखिए क्या नौटंकी कर रहे हैं ये। इसमें से पांच फोन खुद ED ने सीज किया हुआ है और आपको कहते हैं चौदह फोन रद्द कर दिए गए, तोड़ दिए गए, बर्बाद कर दिए गए। मजाक बना लिया है जांच का, तमाशा बना लिया है। एक उप मुख्यमंत्री के घर में, एक शिक्षा मंत्री के घर में उनका परिवार काम करता है, उनके घर में उनका क्लर्क काम करता है, उनके घर में उनका चपरासी काम करता है, उनके घर में उनका नौकर, उनके ड्राइवर काम करते हैं। सबका ईएमआई नंबर उठाया, बोले ये देखो चौदह फोन है, Manish sisodiya के घर में चलते थे, ये चौदह के चौदह फोन गायब है। ये सारे के सारे फोन जिंदा है। मैं पढ़ रहा हूं एक एक करके। एक ईएमआई नंबर है 963, दूसरा ईएमआई नंबर है 369, बड़ा नंबर है, लास्ट के तीन नंबर पढ़ रहा हूं। हां, IMEI, sorry, IMEI number, IMI, IMEI number जो है वो 963, दूसरा 369, तीसरा ट्रिपल नाइन, चौथा 965, पांचवा 974, छठवां 042, सातवां 059, आठवां 341, नौवां 755, दसवां 763, ग्यारहवां 125, बारहवां 852, तेरहवां 273, चौदहवां 433। ये नंबर आपने देख लिया है, बड़ा नंबर है आईएमईआई नंबर। और ये चौदह फोन नंबर, इसमें से पांच फोन नंबर जो ई, जो ED की सीजर है वही पढ़ देता हूं आपको, बाकी फोन तो जिंदा है। यह है ED का सीजर रिपोर्ट। ये पांच फोन इनके पास रखे हैं, इन्वर्टेड कामा में बोल रहा हूं, पांच के पांच फोन। देखिए ED ने जो सीज किया, 963 ED के पास, ट्रिपल नाइन ED के पास, 965 CBI के पास, 974 ये वॉलंटियर के पास, 341 ED के पास सीज है, और seven five five seven six three ED के पास। ये आप देख रहे हैं, ये है, यह है ED की जांच का झूठ का पुलिंदा। ये जो इन्होंने फोन सीज किया है उसका नाम देख रहे हैं तोड़ने में। ये दोनों कागज दे दे रहा हूं ना आपको, देखिए ना, ED के पास जो नंबर सीज पड़ा हुआ है उनके सीजर रिपोर्ट में ये बात है। वो फोन कह रहे हैं तोड़ दिया, बर्बाद कर दिया, एविडेंस मिटा दिया, बहुत बड़ा साजिश करता है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं प्रधानमंत्री जी अगर इतनी नफरत करते हैं आप भाजपाइयों से, मैं कहना चाहता हूं, मान लो तुम्हारे मन में इतनी ही नफरत है, तुम चाहते हो ये पार्टी बर्बाद हो जाए, तो एक चौराहे पे हम लोगों को बुलाओ और वहां गोली मार के कहानी खत्म करो। क्यों बदनाम करते हो? एक आदमी जो लाखों बच्चों को अच्छी शिक्षा देने का काम कर रहा था उसको क्यों बदनाम करते हो? ये इस तरीके का काम इस देश के अंदर हो रहा है। इसलिए मैं पिछले तीन दिनों से एक एक करके पूरा सच आपके सामने रख रहा हूं। किसी का कान का पर्दा फाड़ के तुम बयान ले रहे हो, किसी का झूठा बयान पत्नी को धमका के ले रहे हो, किसी की बेटी को धमका के ले, ले रहे हो, मेरे खिलाफ जो बयान दिया ही नहीं वो, वो बयान जोड़ दे रहे हो। चौदह फोन Manish sisodiya ने डिस्ट्रॉय कर दिया, बर्बाद कर दिया, तोड़ दिया, वो बता रहे हो। क्या कर रहे हो भाई आप? इतनी नफरत।